नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Cnews Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। वक्त हो चुका है खास खबर का। सम्भल जिले में हुई हिंसा के विरोध में congress प्रदेश अध्यक्ष अजय राय और अन्य कार्यकर्ताओं ने पार्टी मुख्यालय पर मौन रहकर विरोध किया और मृतकों की आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की। यूपी कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने पहले राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित की और फिर मौन धरने पर बैठे। congress प्रदेश अध्यक्ष अजय राय के साथ बड़ी संख्या में congress पदाधिकारियों ने मौन रखकर इस मामले में निष्पक्ष जांच की मांग की। इस मौके पर Cnews Bharat से बात करते हुए यूपी कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि यूपी की योगी सरकार अब निरंकुश हो चुकी है। अब हम आर पार की लड़ाई के लिए मेहनत कर रहे हैं।
तरफ राजनीति चल रही है, चुनाव चल रहा है, वहीं दूसरी तरफ सम्भल में हिंसा चल रही है और हिंसा के बाद जो लोग वहाँ पर मौत हुई है, कहीं ना कहीं यहाँ सवाल बड़े उठते हैं और सवाल के साथ साथ यहाँ congress पार्टी मौन धारण के माध्यम से मृतकों की आत्मा को शांति भी देने का प्रयास कर रही है, साथ ही साथ सरकार को भी चेता रही है कि आखिर ये सारी स्थिति उनके द्वारा की गई है और उसको बंद किया जाना चाहिए। क्या कहेंगे?
नहीं, ये पूरे तरीके से संयोजित तरीके से घटनाएं कराई जा रही हैं उत्तर प्रदेश में। पहले बहराइच, अब सम्भल। तो ये पूरे अपने अपने कमियों को, अपने जो इनके अत्याचार अन्याय हैं प्रदेश के अंदर, जो पूरी तरीके से प्रदेश फेल है। आप देख सकते हैं बच्चे, जो बच्चे पाँच दो दिन चार दिन पाँच दिन के बच्चे एडमिट थे, झांसी में गया था, वो शॉर्ट सर्किट से आग लगी। शॉर्ट सर्किट कैसे लगा? एक्सटेंशन बोर्ड में अठारह बेड है, वहाँ पे आपने उनचास बच्चों को एडमिट किया, उसके अंदर डबल डबल प्लगिंग की गई, दो दो मशीनें चार चार मशीनें लगाई गई, ओवरलोड के कारण से आग लगी। और जहाँ तक मेरी जानकारी है कि वहाँ पर वो जो वहाँ पूरी व्यवस्था है, जिस तरीके की वहाँ वार्ड बॉय से लेकर वो भाजपा के ही किसी नेता और किसी के परिवार के द्वारा वहाँ दिया, वहाँ पे पूरी तरीके से उनको ठेका दिया गया है। और बहुत ही थर्ड ग्रेड की वायरिंग कराई गई थी, जो तार डाले गए थे वो भी बहुत कमज़ोर तार डाले गए थे, इस नाते घटना घटी। तो ये घटना है, चुनाव में जिस तरीके का अत्याचार अन्याय ज़बरदस्ती किया, वो घटना, ये सब चीज़ को दबाने के लिए ये सरकार लगातार केवल केवल नफरत की राजनीति कर रही है। पहले बहराइच किया, अब सम्भल कर रही है।
आपने झांसी की बात की, आप वहाँ पर गए हुए थे, अब तक एफआईआर नहीं हुई है, ना कोई रिपोर्ट आई है। congress पार्टी की आगे आगे क्या कुछ करने वाले हैं इसको लेकर के? बड़ी घटना थी, सत्रह बच्चे मरे हैं।
मैंने कहा कि अगर कल बोला है तत्काल एफआईआर करें, अगर ये एफआईआर नहीं करेंगे तो हमारे congress के कार्यकर्ता सड़क पर उतर कर इसका विरोध करेंगे और उस परिवार जो बच्चे, जिनके परिवार के बच्चे आज आजकल कवलित हुए, उनको हम न्याय दिलाने का पूरा प्रयास करेंगे।
सम्भल हिंसा को लेकर आप congress पार्टी का अगला कदम क्या होने वाला है?
नहीं, निश्चित तौर से हम सम्भल अपनी पूरी congress पार्टी पूरा डेलीगेशन के साथ हम सब लोग वहाँ जाएंगे और पीड़ित परिवार से मिलेंगे। लीजिए।
तो ये थे हमारे साथ congress के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय। इनका कहना है कि संभल में जो हिंसा है वो सरकार द्वारा सुनियोजित है, इसलिए सरकार को यहाँ पर देखना होगा और बड़े कदम उठाने होंगे। congress डेलीगेशन वहाँ जाएगा भी, लोगों से मिलेगा भी और बताएगा कि सब कुछ सरकार करवा रही है कुछ मुद्दों को दबाने के लिए। उन्होंने झांसी घटना का भी जिक्र किया और संभल की घटना का भी जिक्र किया और साथ में वो बहराइच की घटना को भी याद करना नहीं बोले। कहीं ना कहीं सरकार पर congress के बड़े आरोप लग रहे हैं। आने वाली स्थिति में congress क्या करेगी, क्या आंदोलन करेगी, सरकार को कैसे चेताएगी, वो समय बताएगा। पर एक बात तो स्पष्ट है, congress पार्टी इस तमाम मुद्दों पर सरकार से दो दो हाथ करने के लिए तैयार बैठी है। कैमरा पर्सन अपूर्व के साथ गौरव श्रीवास्तव, Cnews Bharat, लखनऊ।
फिलहाल के लिए खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।